आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मम्मी के हाथों का देसी मूली का अचार, जो कि बहुत ही कम समय में बनता है, कम मसाले में और खाने में खूब ही टेस्टी होता है। तो चलिए आपके साथ देसी बिहारी मूली के अचार की रेसिपी शेयर करती हूँ। हमारे तरफ मूली को मुरई भी कहते हैं, किसके किसके तरफ मुरई कहते हैं आप मुझे कमेंट में बताइएगा। तो आपको लेना है मूली, और मूली को अच्छी तरीके से दो से तीन पानी से धुलने के बाद जब इसकी सारी मिट्टी अच्छे से धुल जाए उसके बाद इस तरह से लंबे लंबे पीस में काट लेना है। आप इसे गोल गोल पीस में भी काट सकते हैं, बहुत लोग गोल गोल बनाते हैं, बहुत लोग लंबा लंबा बनाते हैं, तो आप जैसे चाहो वैसे काट सकते हैं। पर हमारे बिहार में जो होता है ना, ज़्यादातर इस तरह से लंबा लंबा लोग काट के बनाते हैं। तो मम्मी हमेशा से इस तरह से लंबा लंबा ही काट के बनाती थी, तो वो लंबा लंबा काट के बना रही है। और इसके जो जड़ें होते हैं उसको काट के आपको हटा देना है। तो यहाँ देखिए सभी मुरई को काट लिया गया है इस तरह से लंबे लंबे मोटे पीस में, और हल्का मोटा ही रहने दीजिएगा, पतला नहीं ज़्यादा कीजिएगा। अब चलिए इसके मसाले की तैयारी करते हैं। मसाला बहुत सिंपल लगता है, तो आपको एक बड़े से बर्तन में डाल लेना है जिसमें मसाला अच्छे से मिल सके। उसमें डाल देना है दो चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है। उसके बाद कूटा हुआ लाल मिर्च का पाउडर डालना है, मार्केट वाला ना डालें, अपने से कूट के तैयार करें तब ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो इस तरह से डाल दें मोटा हुआ कूटा हुआ लाल मिर्च, उसका स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। और उसका ये चीज़ ज़रूर डालिएगा, अजवाइन जमैन मंगरेल है इसे डाल दें। और फिर सरसों तेल सबसे इंपॉर्टेंट है, आप सरसों तेल डाल दें। बहुत ही कम मसालों में बन के तैयार होता है, आप डेली इसे खा सकते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट भी होता है। तो आप इस तरह से मुरई का अचार बनाइए और खाइए, बहुत कम मसाले में बनता है, जो आके आपको कभी भी हानि नहीं पहुंचाएगा और स्वादिष्ट भी होता है। उसके बाद सरसों का तेल डालने के बाद अच्छी तरीके से इस तरह से मिक्स कर देना है। सभी मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद एक दिन आप इसको धूपा दिखा दीजिए, ताकि हल्दी का थोड़ा सा कच्चापन वो हट जाए और थोड़ा सा मूली पक जाए। और उसके बाद आप इसको इंजॉय कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। पराठे के साथ, पूड़ी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए आज मसाले को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक दिन मैं इसे धूप में रख देती हूँ। धूप में रखने के बाद इसका कलर भी हल्का चेंज हो जाता है, मुरई हल्का सींच जाता है। इसके बाद आप इसको खाइए। और इस तरह से अचार की बहुत सारी रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देसी और बिहारी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।